Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम ucobank के लिए बातचीत करेंगे, बट उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं Finance Market को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए और डीमेट या ट्रेडिंग अकाउंट के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। दोस्तों, ucobank को लेकर के एक बहुत ही सेंसिटिव खबर है जो आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगा छोटी सी वीडियो के माध्यम से। लेकिन उससे पहले अगर हम देखें तो आज की सिचुएशन क्या रही। देखिए, आज बैंक ओपन हुआ 10.90 पे, eleven point, uh, sorry, 11.55 पे ओपन हुआ, 11.60 का हाई और टेन, 11.50 का लो, टेन, 11.50 के ऊपर ही बंद हुआ। Five lakh seventy eight thousand six hundred seven total volume और मार्केट कैप 13,749 करोड़ रुपए है। ucobank का 52 वीक लो है 10.90 का और हाई है 15.90 का। दोस्तों, एक बहुत ही सनसनी खबर है। खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ India के प्रीमाइसेस के अंदर जो ucobank है, आपको पता होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट जो है तिलक मार्ग के, आ, तिलक मार्ग पर लोकेटेड है और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जो प्रीमाइसेस हैं, जो उसका अपना दायरा है, उसके अंदर ucobank के जो ऑफिसेज हैं, वहाँ पे कुछ ऐसा हुआ कि लोगों के मुंह से यही निकला, आग लग गई, आग लग गई, बचाओ। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं Delhi, Delhi fire breaks out at UCO Bank inside Supreme Court premises. दोस्तों, ucobank के अंदर किसी, अ, जो इनिशियल रिपोर्ट आई है उसके हिसाब से अगर देखें तो जो शॉर्ट सर्किट होता है उसी से ये आग लगी है। हालांकि ऑफिशियल्स अभी भी इसको लेकर के 100% सर्टेनिटी के साथ नहीं बता पाए, अभी भी इसके ऊपर जांच होनी है। कम से कम छः फायर टेंडर, अ, सिक्स फायर टेंडर्स जो है यहाँ पे दौड़ करके पहुँचते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर और इस फायर को कंट्रोल में ले लेते हैं। देखिए, आज की सुबह की खबर है, फायर डिपार्टमेंट को ये जल्दी से इन्फॉर्म किया गया और जल्दी से धड़ाधड़ लोग आए और आग को बुझाना शुरू किया और बंद हो गई फाइनली। लेकिन ये आग बहुत ही बड़ी ख़तरनाक थी, बहुत नुकसान हो सकता था। अच्छी बात है कि यहाँ पे किसी का कोई नुकसान नहीं हुआ, कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ। हाँ, थोड़े बहुत जो बैंक्स के, बैंक के जो पेपर्स थे, बैंक के कुछ डॉक्यूमेंट्स थे, वो जल, जल चुके हैं, लेकिन उससे ज़्यादा कुछ नुकसान किसी का नहीं हुआ है। अच्छी बात है, ऊपर वाले का शुक्र है कि कुछ नुकसान नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे ये जो लापरवाही है, इस लापरवाही को लेकर के सवाल ज़रूर खड़े हैं कि शॉर्ट सर्किटिंग थी तो फिर स्टाफ को क्या ये बात पता नहीं थी किसी तरीके से कहीं पे? क्या कोई पहले से कमजोरी थी उसको लेकर के क्या रिपेयर, अ, मेंटेनेंस का काम नहीं चला, चल रहा था वहाँ पे? क्या मेंटेनेंस नहीं हो सकता था?
राइट। तो दोस्तों ucobank को लेकर के, इस इंसिडेंट को लेकर के क्या आपका सोचना है, कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए बहुत से लोग अभी भी कंफ्यूज हैं कि सुप्रीम कोर्ट में आग लगी है कि ucobank में आग लगी है। सुप्रीम कोर्ट के प्रेमाइसेस के अंदर ucobank भी तो हो सकता है, तो वो ucobank में, में ही आग लगी है, तो ucobank में आग लगी है तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी माना जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के प्रेमाइसेस के अंतर्गत यू, ucobank आता है। राइट। ucobank के उस ऑफिस की बात करी जा रही है जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। राइट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये पिक्चर इंसिडेंट है, आप देखिए यहाँ पे ये आप देख सकते हैं। बहरहाल दोस्तों ucobank के स्टॉक प्राइस की बात करें तो आप ये देख सकते हैं पिछले कई ट्रेडिंग सेशन से, पिछले एक महीने के ट्रेडिंग सेशन को अगर आप देखें तो ये आपको 10.80 से 11.90 के बीच में अप्स एंड डाउन्स दिखा रहा है। इस बैंक को प्रॉफिट हुआ था मार्च क्वार्टर में, आप देखें यहाँ पे 312 करोड़ रुपए का। अब आप सोच रहे होंगे कि डिविडेंड देगा क्या? दोस्तों इस बार डिविडेंड देने तो जा रहा था, लेकिन इसको रोक दिया गया किसी कारण के चलते और ये इस बार डिविडेंड नहीं दे पाया। बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने फिर भी हिम्मत जुटा ली है और वो 50% का डिविडेंड जो है देने जा रहा है, यानी point five percent, point five रुपये पर शेयर है, 50 पैसे पर शेयर का डिविडेंड अनाउंसमेंट कर चुका है। तो ucobank को लेकर के आगे हम फिर से चर्चा करेंगे, लेकिन ये एक सनसनी खबर थी जो आपको पता होना ज़रूरी तो नहीं था, लेकिन आप जान सकते थे। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।